Hi guys, welcome to my YouTube channel TARANNUM ZIA. देखिए गाइस, जो ये मैंने कार्डिगन बनाया है न्यू born baby के लिए, ये करीब एक दो मंथ के लिए आराम से आ जाएगा इस सर्दी में। तो इसके साथ का मैं कैप बना रही हूँ। कैप भी छोटा सा बनाएंगे, ज़्यादा बड़ा नहीं बनाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। कार्डिगन की वीडियो मैं अपलोड कर चुकी हूँ। देखिए सात फंदों से बनाएंगे ये जाली का, फिर हम साइड में स्टेप भी देंगे। पहले हम जाली वाला कैप बनाएंगे और बाद में पूरा कंप्लीट करने के बाद उसमें हम स्टेप देंगे। देखिए सात फंदे हम डालेंगे, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। देखिए सात फंदे हमारे डल गए हैं। स्टार्ट करते हैं, थोड़ी सी सिलाइयाँ दिखाऊंगी, फिर उसी तरह से बता दूंगी कितनी जालियां डालनी है। देखिए पहला फर्स्ट फंदा बुना, वूल को अपने सामने लिया, यहाँ जाली आ जाएगी। फिर दूसरा फंदा बुना, फिर से वूल को आगे लेंगे, फिर फंदा बुनेंगे, यहाँ भी जाली आ जाएगी। हर एक फंदे के बाद जाली आ रही है ये फर्स्ट रो पर। सेकंड रो उल्टी आएगी, वो पूरी हमारी उल्टी कंप्लीट होगी। ये देखिए लास्ट में भी वूल आगे लेंगे। अब देखिए हमारी सेकंड रो आई है। अब सेकंड रो में गाइस क्या करना है हमें, ये देखिए पूरी रो उल्टी कंप्लीट होगी। पहला फंदा बिना बुना उतारा था, सेकंड रो है, ये देखिए थर्ड रो आई है। फर्स्ट फंदा बिना बुना निकाल देंगे, एक फंदा अब की बार और बुनेंगे। अब की बार दो फंदों के बाद जाली डलेगी। वूल को आगे लिया, फिर दो फंदे बुनेंगे, क्योंकि जाली का फंदा बढ़ता जाएगा तो हमारे हर बार एक फंदा बढ़ता जाएगा। तो अब की बार दो फंदों के बाद है, नेक्स्ट पर तीन फंदों के बाद होगी। जाली दिखाई दे रही है, ये जाली के ऊपर ही ये वूल सामने लानी है। देखिए फिर से दो फंदे बुनेंगे। लास्ट में जो है हर बार फंदा एक ही रहेगा, ये वाला फंदा एक ही रहना है हर सिलाई पर। तो देखिए रो नंबर थ्री भी कंप्लीट हुई। रो नंबर हमारी फोर आई है। अब रो नंबर फोर उल्टी है, उल्टा कंप्लीट कर देंगे।
देखिए रो नंबर फोर कंप्लीट हुई, रो नंबर फाइव आई है, सीधी सिलाई है। अब की बार तीन फंदे बुने जाएँगे, हर बार एक फंदा बढ़ता जाएगा जो जाली के बढ़ रहे हैं। देखिए टू थ्री, थ्री के ऊपर देखिए जी जालियां दो बन गई हैं। इस जाली के ऊपर ही वूल अपने सामने लाएंगे और फिर से तीन फंदे बुनेंगे, फिर से वूल अपने सामने लाएंगे, फिर तीन फंदे बुनेंगे, फिर से वूल सामने ली। बस अब तो जाली दिखाई देने लगी है, जाली के ऊपर ही ये वूल अपने सामने लेनी है। फिर से तीन फंदे बुनेंगे, फिर से वूल अपने सामने लेंगे, तीन फंदे बुनेंगे। लास्ट का फंदा हर बार एक ही रहना है, लेकिन जाली उस पर भी हमें बनानी है। देखिए रो नंबर फाइव कंप्लीट हुई, रो नंबर सिक्स है, उल्टी सिलाई आपको नहीं दिखाऊंगी। देखिए रो नंबर एट आई है, अब की बार फर्स्ट फंदा निकाला, अब हमारे ये चार फंदे हो जाएंगे। देखिए टू थ्री फोर, ये जालियां बनने लगी हैं। फिर से चार फंदे बुनेंगे वूल को अपने सामने लाकर, थ्री फोर, फिर से वूल अपने सामने लाएंगे, फिर से हम ये चार फंदे बुनेंगे। बस गाइज ये लास्ट सिलाई मैं आपको दिखा रही हूँ, बता दूंगी मैं कि कितनी जालियां मैंने डाली हैं, सब दिखा दूंगी आपको। फिर आप ये इनसे आगे कुछ जाली डालेंगे, क्योंकि अब मैंने आपको पूरा बता दिया है। देखिए जाली के ऊपर ही ये वूल सामने आएगी और चार फंदे बुनेंगे। हर बार एक फंदा हमारा बढ़ता जा रहा है। नेक्स्ट पर पांच हो जाएंगे, उससे नेक्स्ट पर छह हो जाएंगे, तो इस तरह से हमारे ये फंदे बढ़ते जाएंगे और लास्ट का बस एक रहेगा। तो बस ये मैंने लास्ट सिलाई आपको दिखाई है रो नंबर एट। ये देखिए, और उल्टी सिलाई पूरी उल्टी कंप्लीट होगी, कुछ नहीं करना है। देखिए गाइज अब हमारे ये इसमें फोर कलर आए हैं। ये लेमन कलर है, पीच कलर है, वाइट है, पिंक है। तो अब हम इसमें भी इसी तरह का डिजाइन डालेंगे। देखिए अभी मेरी 18 रो हुई है और 9 जालियां इसमें पड़ चुकी हैं। तो हम 9 जाली के बाद जो उल्टी सिलाई आएगी उससे कलर चेंज कर रहे हैं, क्योंकि अभी हम जालियां इन्हीं कलरों में लेंगे और डिजाइन भी डालेंगे, वरना फिर कैप बड़ा हो जाएगा। अगर पूरी जालियां बनाकर हम जो है ये डिजाइन डालेंगे तो हमारा कैप बहुत बड़ा हो जाएगा। तो हम उल्टी सिलाई पर ये कलर चेंज करेंगे। जितने भी कलर हमें चेंज करने हैं उल्टी सिलाई पर कर लेंगे, कर लेंगे। सीधी सिलाई पर हमारे ये जो है डिजाइन डाला जाएगा। तो मैं ये उल्टी सिलाई कंप्लीट कर लाऊं। देखिए गाइज रो नंबर 19 मैंने कंप्लीट कर दी है। अब रो नंबर 20 आई है, इस पर जाली भी डालेंगे और जो हमने डिजाइन कार्डिगन में दिया है उस कार्डिगन को भी बनाएंगे। तो देखिए अब हमारा ये सीधी सिलाई पर उल्टा बनेगा। तो पहला फर्स्ट फंदा हम बुनेंगे, दूसरा बिना बुना निकालेंगे, फिर से बुनेंगे एक बिना बुना, फिर से बुनेंगे एक फंदा, एक बिना बुना। बस इसी तरह से ये डिजाइन डलेगा। एक फंदा बिना बुना निकाला, दूसरा बुन दिया। नेक्स्ट सिलाई पर जो अब बिना बुना ये हमने फंदा निकाला है ये बुना जाएगा और जो बुन रहे हैं उसको बिना बुना निकालेंगे। बस इस तरह से हमारा ये फंदा बनेगा। अब देखिए जाली के पास का फंदा आ रहा है तो इसको भी बुनेंगे, क्योंकि हमें यहाँ वूल को अपने सामने ही पीछे पहुंचाकर यहाँ पीछे पहुंचाएंगे और ये फंदा हम उल्टा बुनेंगे तो हमारी ये जाली आ जाएगी यहाँ पर। फिर से एक फंदा बिना बुना निकाला, फिर से बुना, फिर बिना बुना। तो इस तरह से हमारा ये फंदा होगा। जाली के पास का भी आप फंदा बुन दोगे, ये देखिए। और अगर नहीं बुनना है आपको तो बस इसी तरह से ये हमारा छूट रहा है तो इस तरह से दोनों तरह से मैंने आपको बता दिया है। अब देखिए वूल को हमें पीछे ही रखकर ये उल्टा बनाना है फंदा, तो हमारे यहाँ जाली भी आ जाएगी। अब देखिए ये वाला फंदा बिना बुना निकालेंगे, ये बिना बुना इसको बुनेंगे। अब हमारे एक फंदा बिना बुना ही आ रहा है तो बस इस तरह से निकाल दें आप। वूल को पीछे रखकर इस फंदे को सीधा बुने तो हमारी यहाँ पर जाली भी आ जाएगी। जाली के ऊपर रो नंबर हमारी ये ट्वेंटी है और हमारी जाली जो है अब ये दसवीं जाली पड़ रही है। नौ हमारी पड़ चुकी थी। उल्टी सिलाई हमारी पूरी इस डिजाइन में भी उल्टी ही कंप्लीट होगी। देखिए अब ये हमारा उल्टा फंदा बुना जाएगा, पीछे वूल रख के ये बिना बुना निकालेंगे, इसको बुनेंगे, ये बिना बुना, इसको बुनेंगे, ये बिना बुना, इस तरह से ये हमारा यहाँ तक कंप्लीट होगा। फिर ये बिना बुना है, यहाँ पर हमारी जाली आएगी एक फंदा जो है, तो वूल को पीछे पहुंचाकर इसको उल्टा बना देंगे। यहाँ जाली भी आ गई। अब देखिए रॉ नंबर हमारी ट्वेंटी वन आई है, पूरी उल्टी कंप्लीट होगी। जाली का फंदा पीछे की साइड से लेकर इस तरह से बुन देंगे आप, जो जाली डाली है हमने। बस इसी तरह से अब हमारा ये डिजाइन बनता रहेगा। तो ये कंप्लीट कर लूँ। देखिए गाइस रो नंबर ट्वेंटी टू आई है और देखिए पहले फंदा हमने ये बुना था, लेकिन अब की बार इसको बिना बुना उतारेंगे, जिस फंदे को बिना बुना निकाला था इसको बुन देंगे। बस फर्क इतना है कि जो बुना था उसको बिना बुना और जो नहीं बुना था उसको बुन देंगे। और गाइस मैं ये कितने डिजाइन बनाऊंगी ये मैं आपको दिखा दूंगी सब कलर के। अब देखिए ये वाला बिना बुना है, उनको पीछे पहुंचाया, इस पीछे पहुंचाकर ये वाला भी हमारा गाइस बिना बुना ही फंदा उतरेगा, इस वाले को बुन देंगे हम। तो ये वाला जब हम देखिए गाइस, अगर हम इसको बुनते हैं, नहीं बुनते हैं फंदे को, तो ये हमारी जाली आगे आ जाएगी, आएगी यहीं पर लेकिन ठीक से नहीं आ पाएगी। तो इस फंदे को भी हम बुनकर इस तरह से कर देंगे पास वाले फंदे को, और इसको भी बुनेंगे। नेक्स्ट फंदा बिना बुना। तो आप अपना थोड़ा दिमाग भी इसमें लगाएंगे, ये नहीं है कि आप रुक के खड़े हो जाएं कि अब हमें क्या करना है। उनको पीछे पहुंचाया। अब देखिए ये भी ऐसा ही फंदा पड़ रहा है, तो इस फंदे को बिना भी बुन देंगे और अगले को भी बुनेंगे। जब तक हमारी जाली पड़ रही है तब तक ही हमारा ये फंदा इस तरह से आ रहा है। देखिए बिना बुना है, उनको पीछे पहुंचाया, इस फंदे को भी बुनेंगे और नेक्स्ट फंदे को भी बुनेंगे। तो अब मैं गाइज ये वाली सिलाई और आपको दिखा रही हूँ पूरी। उसके बाद मैं कितने डिजाइन ये डालूंगी एक एक कलर के, ये मैं आपको बता दूंगी। क्यों और जब भी आप कलर चेंज करोगे उल्टी सिलाई पर ही आपको ये कलर चेंज करना है, क्योंकि सीधी सिलाई पर हमारा डिजाइन डलेगा तो उल्टी सिलाई पर कलर चेंज होगा। ये मैं पांच पांच डिजाइन बनाऊंगी एक एक कलर के, क्योंकि बहुत ज्यादा बड़ा भी हमें ये कैप नहीं बनाना है, छोटा ही कैप बनाना है। ये देखिए, तो मैं ये कंप्लीट कर लाऊं। देखिए गाइज ये चौरासी फंदे हो चुके हैं और तेरह जालियां डल चुकी हैं। तो चौरासी फंदे काफी हैं न्यू born baby के लिए। तो बस अब हम जालियां नहीं डालेंगे, सीधी सिलाई से अब हम बस सीधा इसी तरह से बुनते रहेंगे। देखिए फर्स्ट फंदा बुना जाएगा, ये उतरेगा। तो बस अब कोई जाली नहीं बनानी है, बस इसी तरह से आप ये फंदों को बुनते जाइए। उसी जाली तक मैं आपको दिखाई देती हूँ। और ये लास्ट का डिजाइन इस वाले कलर का लास्ट डिजाइन है जो मैं डाल रही हूँ। पांच पांच डिजाइन आ जाएंगे ये। देखिए ये वाले जो डिजाइन है इस तरह से गिनेंगे आप, one two three four five, आड़ा गिना जाता है ये। तो बस अब जो हमारी ये उल्टी सिलाई आएगी तो उल्टी सिलाई पर हमारा दूसरा कलर चेंज होगा। जिस तरह से हमने कार्डिगन में कलर लगाए हैं उसी तरह से हम अपने कैप में भी कलर लगाएंगे।
बस अब उल्टी सिलाई पूरी उल्टी कंप्लीट होगी, कलर चेंज होकर। और फिर पांच डिजाइन इसके बनाकर आपने और डिजाइन के लिए भी कलर चेंज कर लेना है। देखिए गाइस, मैंने तीनों कलर के ये पांच पांच डिजाइन दिए हैं। देखिए इस तरह से आप गिनेंगे वन टू थ्री फोर फाइव, तो ये पांच पांच डिजाइन मैंने तीनों कलर के दे दिए हैं। अब जो है देखिए यहाँ पर हम उल्टी सिलाई पर फिर से वाइट कलर बदलेंगे और यहाँ पे हमें ये बॉर्डर बनाना है। अब हमें इस कैप का बॉर्डर बनाना है तो वाइट कलर बदल रहे हैं और बॉर्डर जो है दोनों साइड से हमें उल्टा उल्टा बुनना होगा। पूरी उल्टी सिलाई कंप्लीट कर लाऊं। देखिए गाइज, अब हमें ये सीधी सिलाई आई है तो ये दोनों साइड से बस उल्टा उल्टा करके हमें पांच लाइन ये सीधी सिलाई पर उल्टे उल्टे की लानी है। तो ये रो नंबर टू है इस बॉर्डर की और रो नंबर नाइन तक हमें बुनना है। जब हमारी रो टेन आएगी उल्टी सिलाई पर तो हमें इन सब फंदों को बंद करना होगा। तो ये पूरा बॉर्डर मैं कंप्लीट कर लाऊं। देखिएगा गाइज, ये मैंने चार ही लाइन दी है, पूरे पांच नहीं दी है क्योंकि बेबी का है बॉर्डर काफी बड़ा हो जाता, तो मैंने ये यहाँ पर वन टू थ्री फोर चार लाइन ऊपर दे दी है। अब देखिए गाइस, मैंने क्या किया है, इन फंदों में पंद्रह फंदे इस किनारे पर रखे हैं, पंद्रह इस पर रखे हैं और बीच में जो है यहाँ पर ये तीस फंदे मैंने लिए हैं और बीच में ये बारह फंदे हैं, यहाँ पर भी बारह फंदे हैं। तो ये चीज हमारे बेबी का जो हम कान के ऊपर का हिस्सा बनाएंगे, ये कान के ऊपर आ जाएगा बेबी के और ये आगे और ये वाला हिस्सा पीछे पहुंच जाएगा क्योंकि ये यहाँ से सिलाई होगा। तो पहले हम ये पंद्रह फंदे बंद करेंगे। देखिए, या तो आप इस तरह से कर लें, एक फंदा बुनकर उसके पीछे से उतार दें या फिर दो फंदे एक साथ लेकर इस तरह से बंद कर लें। दो दो फंदों को एक फंदा ये रह जाता है, फिर इसके साथ नेक्स्ट फंदा ले लेते हैं। तो इस तरह से ये पंद्रह फंदे हमारे बंद होंगे। तो ये पूरे पंद्रह फंदे में बंद कर लाऊं। देखिए गाइस, अब ये एक फंदा यहाँ पर बचा है तो पहले हम इस वाले मार्क को हटाएंगे यहाँ से और एक फंदा इसके साथ अगला वाला लेकर बुन देंगे तो ये यहाँ का पूरा फंदा हो जाएगा। ये देखिए, अब इन फंदों को हम उल्टा बुनेंगे। जो ये हमारे बारह फंदे हैं इनको हम उल्टा बुनेंगे इस तरह से और फिर ये नेक्स्ट जो हमारे तीस फंदे हैं हम इन तीस फंदों को भी घटाएंगे। ये देखिए, ये बारह फंदे हमारे कंप्लीट हो गए। अब जो है ये मार्क भी हटा देंगे। अब हमें ये तीस फंदे जो हैं यहाँ से लेकर यहाँ तक ये तीस फंदे दो दो फंदों को एक साथ लेकर इस तरह से हम घटा देंगे।
दो दो फंदे लेंगे एक साथ और ये घटा देंगे। तो मैं ये घटा कर लाऊं। अब देखिए गाइज ये हमारा यहाँ पर एक फंदा है, तो इस मार्क को हटाएंगे और ये बारह फंदे हमें बुनने हैं। पहले ये एक इसके साथ घटाएंगे, तो ये अब हमारा एक फंदा बचा। अब इन वाले फंदों को हम बारह फंदों को उल्टा बुन कर लाएंगे और फिर नेक्स्ट जो पंद्रह फंदे हैं हम उनको भी घटा देंगे। बस फिर हम एक एक ये कान वाला जो हिस्सा है एक एक करके पूरा बनाएंगे। तो मैं आपको एक दिखा दूंगी, उसी तरह से आप फिर ये दूसरा भी बना लेंगे। देखिए ये हमारा फंदा हुआ। अब गाइज इस मार्क को भी हम हटा देंगे और ये वाले जो है नेक्स्ट पंद्रह फंदे इनको हम इसी तरह से दो दो फंदे लेकर लास्ट तक घटा कर लाएंगे। तो पहले ये घटा लाऊं मैं। देखिए गाइज अब ये लास्ट के फंदे में ये मैंने कट कर लिया है धागा, जितने से हमारी ये पीछे सिलाई होगी इसको इस तरह से हमने बंद कर दिया है। अब देखिए गाइज हमारे ये दो जगह पर ये जो हमारे कान पर साइड पर आएगा, तो पहले हम ये वाला एक बना रही हूं मैं, एक आपको बनाकर दिखाऊंगी। देखिए फर्स्ट फंदा हम बिना बुना ही निकाल देंगे और ये वूल हम इस तरह से, और ये दूसरे फंदे के लिए हम यहाँ देखिए वूल ये अलग से लगानी पड़ेगी क्योंकि हमें हमने ये कट की है। तो देखिए पहले ये वाला हिस्सा हम पीछे पहुंचा देंगे और इस वाले हिस्से से हम ये बुनेंगे। तो ये हमारे बारह फंदे बुनने हैं हमें और नेक्स्ट सिलाई से हमें इनको घटाते हुए चलना है फंदों को। एक इस साइड से घटाएंगे, एक इस साइड से घटाएंगे। देखिए पहले ये वाला बुना और ये वाला लास्ट का फंदा हम ये इस तरह से सीधा बना देंगे। अब पलटेंगे, देखिए अब उल्टी हमारी सिलाई आई है, दूसरी सिलाई लगा लेंगे हम। देखिए अब पहला फंदा हम बिना बुना निकालेंगे, दो फंदों को अंदर वाले दो फंदों को एक साथ लेकर इस तरह से दो का एक बनाएंगे और ये जो बाकी फंदे हैं इनको बुनेंगे और लास्ट में जो तीन फंदे रह जाएंगे उनमें से भी पहले हम दो फंदों का एक बनाएंगे। देखिए ये तीन फंदे बचे हैं, तो ये अंदर वाले जो ये दो फंदे हैं इनको पहले दो का एक बनाएंगे और लास्ट का फंदा हमारा सीधा बुना जाएगा, ये वाला फंदा। अब देखिए फिर से पलटेंगे। अब पहला फंदा बिना बुना निकालेंगे और इस सिलाई को पूरा हम उल्टा कंप्लीट करेंगे। फिर नेक्स्ट जो उल्टी सिलाई आएगी उस पर फिर हम फिर से दो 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 फंदे लेकर एक एक फंदा हम घटा देंगे। देखिए ये सीधा बुना जाएगा इस तरह से।
अब देखिए उल्टी सिलाई आई है, पहला फंदा बिना बुना निकाला, फिर दो फंदों को एक साथ लेकर दो का एक बनाया। अब लास्ट में जब तीन फंदे रह जाएंगे तो पहले दो का एक बनाएंगे, फिर लास्ट का फंदा बुनेंगे। अंदर से ही फंदे को घटाना चाहिए। देखिए ये तीन आए हैं तो दो को पहले दो का एक बनाया और इस फंदे को सीधा बुना। लास्ट के फंदे को हमें सीधा बुन देना है। अब देखिए फिर से ये हमारी यहाँ पर सीधी सिलाई आई है तो पहला फंदा बिना बुना निकाला। अब इस सिलाई को हम पूरा कंप्लीट कर देंगे इस तरह से, और फिर नेक्स्ट उल्टी सिलाई पर फिर से हम इन फंदों को घटाएंगे। देखिए उल्टी सिलाई आई है, एक फंदा बिना बुना निकाला, दो फंदों को एक साथ लेकर दो का एक बनाया। अब यहाँ तीन है तो फिर से दो का एक बनाएंगे और नेक्स्ट फंदा सीधा बुनेंगे। सीधी सिलाई आई है, पूरी सिलाई हमारी उल्टी कंप्लीट हो जाएगी। और उल्टी सिलाई पर फिर से हम इसी तरह से फंदे को घटाएंगे। ये देखिए अब गाइज आप या तो फंदे अगर चाहें, देखिए पहले उल्टी सिलाई आई है, ये देखें एक फंदा बिना बुना उतारा, दो का एक बनाया, फिर से यहाँ तीन फंदे आए हैं तो दो का यहाँ पर एक बनाएंगे पहले और नेक्स्ट फंदे को हम सीधा बुनेंगे। अब देखिए गाइज ये इस तरह से हमारा आ गया है। अब आप इसमें जो है जि-, जितना दिल चाहे फोर चार फंदे हमारे ये बचे हैं, इसका स्टेप बुन दे। कितना लंबा आपने रखना है ये आप देख लें। देखिए इस तरह से पहला फंदा तो आप बिना बुना ही निकालेंगे और अंदर से दो फंदों को उल्टा बुनेंगे, फिर से वो इस तरह से लाएंगे, ये सीधा बुनेंगे, फिर पलट कर इसको इसी तरह से बुनेंगे। पहला फंदा बिना बुना निकाला। अब ये इसका स्टेप है, ये आप कितना बड़ा बनाना चाहते हैं ये आपकी चॉइस पर है। मैं कितना बनाऊंगी ये मैं आपको दिखा दूंगी। देखिए गाइस मैं आपको थोड़ा सा ये दूसरा दिखाई देती हूँ, बस दूसरे में भी आपने उसी तरह से करना है। पहला फंदा सीधा निकालोगे, फिर आप जब ये दूसरा फंदा बुनोगे तो ये वूल दूसरी ही लगेगी नई तरीके से, और ये छोटा वाला हिस्सा जो है इसको पीछे पहुंचा दोगे और इन फंदों को बुनकर उल्टी सिलाई पर उसी तरह से जिस तरह से मैंने उस वाले में दूसरी साइड का दिखाया है आपको, उसमें आप फंदों को घटा दोगे।
तो गाइस कैसा लगा आपको ये डिज़ाइन मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। और देखिए गाइस जब आपका ये कंप्लीट हो जाए हिस्सा तो ये वाला हिस्सा जो है इस तरह से यहाँ से लेके यहाँ तक ये सिल जाएगा इस तरह से। और अगर आप चाहें तो यहाँ पर एक पोम पोम लगा दें या फिर ना लगाएं, ये आपकी बिच चॉइस पर है। तो कैसा लगा आपको ये डिज़ाइन मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। मेरी नेक्स्ट वीडियो आने तक थैंक्स।